ओम ओम मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शान्ति। अध्याय पाँच, श्लोक नंबर चार। सांख्य योगो पृथक वाला प्रविदन्ति न पंडिता, एकम अप्यास्थिता सम्यक उभयोर्विन्दते फलम। भगवान कहते हैं, हे अर्जुन, संन्यास और कर्म योग को मूर्ख लोग पृथक पृथक फल देने वाले कहते हैं, न कि पंडित जन, क्योंकि दोनों में से एक भी सम्यक प्रकार से स्थित दोनों के फल रूप परमात्मा को प्राप्त हो जाता है। संन्यास और कर्म योग, भगवान कहते हैं, जो मानते हैं कि इन दोनों के फल अलग अलग हैं, भिन्न भिन्न हैं, वो कहते हैं वो पृथक वाला, वो कौन से हैं? अलग अलग कहने वाले बालवत हैं, बच्चों की तरह हैं, अज्ञानी हैं, मूर्ख हैं। प्रवदंती न पंडिता, उन्हें पंडित ज्ञानी नहीं कहेंगे कि वो अलग अलग फल देने वाले हैं। दोनों का फल है परमात्मा की प्राप्ति। और देखो, दोनों में भी स्थिति एक जैसी आ जाती है। एक व्यक्ति तो कर्म का त्याग करके संसार से अपने संबंध विच्छेद करता है, वस्तुओं से, व्यक्तियों से, भोग से, पद से, प्रतिष्ठा से, पैसा से तो संसार की व्यक्ति वस्तुओं से अपने संबंध विच्छेद करता है कर्म संन्यास से, कर्म का त्याग करके। दूसरा व्यक्ति कर्म का त्याग नहीं करता, लेकिन कर्म के त्याग के साथ वो क्या त्याग कर, क्योंकि जिसने कर्म त्याग किया उसे प्राप्ति क्या हुई? जिसने भी कर्म का त्याग किया कि वो कहेगा कर्म बंधन है तो कर्म का त्याग कर दो, तो कर्म जो बहिर्मुखी उसे होते, कर्म के साथ कामना जुड़ी थी, कोई मांग जुड़ी थी, कोई चाह जुड़ी थी, तो बाहर के संसार के व्यक्ति और वस्तुओं के साथ वो जुड़ा था, एक तादात्म्य था, उसकी मांग थी, उसकी चाह थी, उसकी अपेक्षा थी। और जब अपेक्षाएँ पूरी नहीं होती हैं, मांग पूरी नहीं होती है, चाह पूरी नहीं होती है, तो दुख का कारण भी बनते हैं। और जो अवरोध खड़े करता है उसके प्रति क्रोध भी बनता है। तो ऐसे व्यक्ति ने कर्म का त्याग किया, लेकिन ध्यान रखना, ये कर्म का त्याग बाहर की क्रिया नहीं है, अंतर से भी कामना की ना हो, अंतर से भी मांग ना हो, अंतर से भी चाह ना हो, अहंकार ही ना हो। और जब तक अहंकार कब नहीं होगा, जब शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादात्म्य ना हो। जब तक मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादात्म्य है कि मैं कौन, अब मेरा परिचय क्या है, शरीर, मेरा परिचय मेरी इंद्रियाँ, मेरा परिचय मेरा मन। तो जब तक शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ हमारा तादात्म्य है, मैं ये हूं, इनका जोड़ मैं है, तब तक मांग रहेगी, कामना रहेगी, चाह रहेगी, अपेक्षा रहेगी, राग द्वेष भी रहेंगे। तो अगर ऊपर से कर्म त्याग भी दो तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऊपर से तुमने कर्म त्याग दिया, लेकिन अंदर से कामना तो उछाला मार, मार रही है, कामनाओं के वेग तो खड़े हो रहे हैं, वासनाएँ तो अपनी उड़ान भर रही हैं। तो जब तक अंदर से ये वासना, काम, क्रोध रहेंगे, अहंकार रहेगा, तो कर्म त्याग के करके व्यक्ति आलसी हो सकता, अकर्मण्य हो सकता, लेकिन कर्म संन्यास नहीं होगा। कर्म संन्यास उस अवस्था में फलते हैं, प्रकट होते हैं, जब व्यक्ति कर्म करते हुए भी अंदर से कोई मांग नहीं है, अंदर से कोई चाह नहीं है, शरीर के साथ तादाद नहीं, क्योंकि उसने मान, उसकी समझ, उसका होश, उसका तादाद शरीर से हटके चेतना के साथ हो गया कि मैं चेतन हूं, मैं आत्म तत्व हूं। जब उस तत्व के साथ संयोग हो गया कि मैं शरीर नहीं, मन बुद्धि नहीं, मैं तो चेतन हूं, मैं तो आत्म रूप में हूं, मेरा स्वरूप तो आत्मा रूप में है, तत्व यह है। तो जब आत्मा के साथ तादात्म्य हुआ, आत्मा से संबंध जुड़ा, तो शरीर मन बुद्धि उसके लिए गौड़ हो गए।
ये उसके लिए साधन हो सकते हैं, लेकिन साधन नहीं है। ये बाहर का वस्त्र हो सकता है, लेकिन उसका स्वरूप नहीं है। और वस्त्र के उतारने से कोई व्यक्ति दुखी नहीं होता है। तो वो वस्त्र उसके लिए हो सकता है, लेकिन उसका तादाद चेतना के साथ हो जाता है कि मैं वो हूँ। और फिर चेतना की कोई मृत्यु नहीं, कोई संयोग वियोग नहीं। अब प्राय इसमें होता क्या है, कभी-कभी मौत का भय, जीवन की चाह। अगर हम शरीर के स्तर पर है तो शरीर में जीवन की चाह होगी और मौत का भय भी होगा। संसार के साथ कोई संबंध भी होगा, मांग भी होगी कि संसार, शरीर है तो शरीर संसार से जुड़ा हुआ है, शरीर की जो पूर्ति है, जरूरतें हैं, वो संसार से पूरी होती है। तो शरीर के साथ जन्म मृत्यु जुड़ी है, शरीर के साथ संसार के संबंध जुड़े हैं, तो उन संसार के संबंधों के साथ भी उसकी कामना होगी, अपेक्षा होगी, मांग होगी। तो ऐसा व्यक्ति कामना मुक्त नहीं हो, कर्म छोड़ भी दे तो अभी कामना मुक्त तो नहीं हुआ। और बांधती कर्म नहीं बांधता, बांध बंधन है कामना। कभी भी देखो, हम आप कोई शरीर से कर्म करते हैं, लेकिन जब शरीर से कर्म सेवा के लिए करते हैं, परोपकार के लिए करते हैं, लोक कल्याण के लिए करते हैं, जनहित के लिए करते हैं, तो वो बंधन नहीं बनते। लेकिन जब अपने लिए करते कि इससे हमें क्या मिलेगा, हमें इससे धन मिलेगा, हमें इससे मान मिलेगा, हमें इससे कीर्ति मिलेगी, इससे हमारा यश फैलेगा, या इस लोक की नहीं तो परलोक की कोई मांग आ जाती है कि मरने के बाद कोई स्वर्ग मिलेगा। और अगर ये भी कामना आ जाए कि हमारे ऐसा करने से, जाप करने से, ध्यान करने से, दान करने से, शुभ सेवा करने से परमात्मा मिलेगा, तो वो भी बंधन हो गया। अगर परमात्मा ऐसा करने से परमात्मा मिलेगा तो वो भी बंध, वो भी कामना हो गई, चाहे इस लोक की हो या परलोक की हो, भौतिक हो या आध्यात्मिक हो, कामना तो कामना है। अंतर इतना है, एक को तुम कह सकते हो कि लोहे की बेड़ियां, एक को कह दो सोने की बेड़ियां। बेड़ियां तो बेड़ियां हैं, बंधन तो बंधन है। हथकड़ियां बेड़ियां लोहे की हों या सोने की हों, उससे हमारी दोनों में आजादी तो गई, स्वतंत्रता तो बंधित हुई।
तो वो लौकिक कामना हो या अलौकिक हो, पारमार्थ पदार्थ की हो या परमात्मा की हो, भगवान कहते दोनों बंधन है। तो जब हम कामना मुक्त होते और कामना मुक्त कब हो पाते? जब शरीर से हमारा अध्यास टूटता है, शरीर से तादात्म्य टूटता है कि मैं ये शरीर नहीं, मैं तो चेतन हूँ, मैं आत्मा हूँ। आत्मा का जन्म नहीं हुआ, आत्मा की मौत नहीं होगी। आत्मा का, आत्मा में कोई बुढ़ापा नहीं है, आत्मा में कोई बीमारी नहीं है, और आत्मा की कोई संसार से जरूरत भी नहीं है। ना आत्मा को धन चाहिए, ना आत्मा को पद चाहिए, ना आत्मा को प्रतिष्ठा चाहिए। तब जब आत्म स्वरूप में हम स्थित हो जाते हैं, ज्ञान की अवस्था में आत्म स्वरूप में स्थित हो जाते हैं, तो ऐसा व्यक्ति अंत में क्या होता है? आत्मा परमात्मा में, आत्मा से परमात्मा का ज्ञान होता, अनुभव होता, क्योंकि आत्मा और परमात्मा दो नहीं है। आत्मा से जुड़े का अर्थ ही है हम परमात्मा से जुड़े, आत्मा से जुड़ने का अर्थ ही है परमात्मा से जुड़ गए। तो ज्ञानी की लक्ष्य, लक्ष्य क्या है? ज्ञानी का जो कर्म करते, अब उससे कर्म हो रहे हैं, लेकिन उसका, उसका कर्म से कोई लेना देना नहीं है, कोई तादात्म्य नहीं है, कोई मांग नहीं है, कोई अपे कर्म तो हो रहे हैं। शरीर है तो शरीर के साथ कर्म तो होते रहेंगे। अब शरीर है तो भोजन भी करेगा, रात नींद भी लेगा, शरीर है, पैर है, आना जाना भी करेगा, व्यवहार में हाथ है तो व्यवहार में जाएंगे, वाणी है तो व्यवहार में जाएगी। तो शरीर से कर्म हो रहे, लेकिन उन कर्मों के पीछे कोई मांग नहीं है, वो चाह नहीं, वो कर रहा है लेकिन अकर्ता भाव से, तो उसे कहेंगे तो कर्म संन्यास है, क्योंकि कोई मांग नहीं, कोई चाह नहीं, लोक कल्याण की भी मांग नहीं है, लोक कल्याण की भी कोई चाह नहीं है, लेकिन कर्म होते रहेंगे। ये भी नहीं कि वो लोक कल्याण के लिए करें, परोपकार के लिए, वो कुछ नहीं, लेकिन कर्म उससे होंगे, वो लोक कल्याण के ही होंगे, लोक मंगल के ही होंगे। अब मैंने देखा हिमालय में जो लोग, महात्मा लोग, अच्छे महात्मा, अच्छे विद्वान संत हिमालय में भी जाते हैं, तो हिमालय में जाके वो एकांत साधना में हैं, उनकी कोई ज़रूरत नहीं, बहुत सीमित ज़रूरत है, दिन में एक बार भोजन मिल जाए पर्याप्त है, ज़रूरतें बहुत उनकी सीमित है। लेकिन ऐसे महात्माओं के पास भी अगर कोई साधक जाता है, कोई जिज्ञासु जाता, तो ज्ञान के लिए तो वो उपदेश करते हैं, ज्ञान देते हैं। क्योंकि मैं उत्तर काशी में जब रुक रह रहा था, स्वामी चिन्मयन जी हम सबको उत्तर काशी ले गए, तो उत्तर काशी में एक संत थे जो बंगाल से आए हुए थे, गंगा किनारे रहते थे। हम लोग उनके पास जाते थे, उपनिषद पढ़ने जाते थे, गीता पढ़ने उनके जा, उनके पास जाते थे।
और वो पढ़ाते थे बड़े प्रेम से। अब उन्हें कोई हमसे अपेक्षा नहीं है, कोई धन की अपेक्षा नहीं, कोई मान की अपेक्षा नहीं, किसी और वस्तु व्यक्ति की कोई सेवा की आवश्यकता, कोई आवश्यकता नहीं। लेकिन बस जैसे फूल खिला है और सुगंधी बांट रहा है, बिखर रही है सुगंधी। संत के पास ज्ञान है तो हम उनके पास जाएँगे, उनके ज्ञान का लाभ उठाएँगे, वो हमारे प्रश्न के उत्तर देंगे। और बड़ी करुणा से, बड़े भाव से, बड़े प्रेम से, अपेक्षा मुक्त होके। दिया जहाँ जल रहा हो, उस दिया को पता भी नहीं लगता है कि वो किसको रोशनी दे रहा है, किसको रोशनी नहीं दे रहा है। जो दिया जहाँ जल रहा है, दिया के निकट आता है, प्रकाश का लाभ उठा लेता है। कोई किताब पढ़ लेता है, कुछ पढ़ का अच्छे काम कर लेता है, प्रकाश का लाभ उठा लेता है। लेकिन दिया को यह अहंकार नहीं कि मैं हम प्रकाश दे रहे किसी को। फूल को यह अहंकार नहीं है ये कि मैं किसी को सुगंधी दे रहा, लोग मेरी मेरी प्रशंसा करें या बदले में मुझे कुछ दे। ऐसे ही ज्ञानी से कर्म तो झरते हैं, ऐसे ही झरते हैं जैसे फूल से सुगंधी झरती है, सूर्य से रोशनी झर, प्रकाश झरता है। ज्ञानी से कर्म ऐसे ही होंगे। तो भगवान कहते ज्ञानी कर्म, उसको कहेंगे कर्म संन्यास, क्योंकि उसकी अपेक्षा मुक्त होकर कर्म कर रहा, कामना मुक्त होकर कर्म कर रहा। लोक कल्याण की भी कोई कामना नहीं है, उसने वो भी कोई लक्ष्य नहीं बनाया, लेकिन कर्म हो रहे उससे और लोक कल्याण के ही हो रहे। दूसरे को भगवान कहते हैं कर्म योग जिसे कहते हैं, उसे कहते हैं भगवान के कर्मयोग का अर्थ है कि अब वो कर्म कर रहा, कर्म कर रहा और कर्म में कहीं ना कहीं कामना भी है, लेकिन वो कामना क्या है? अगर कामना भी है, वो कामना उसकी यही है लोक कल्याण की, परोपकार की, परहित की। वो देखेगा कि हम जहाँ हैं और हम समाज को अपनी तरफ से क्या दे सकते हैं। किसी के पास ज्ञान है तो वो ज्ञान देगा, किसी के पास शरीर की शक्ति है तो सेवा देगा, जिसकी जैसी योग्यता हो। कोई डॉक्टर है तो औषधियां देगा, निरोग करने में लोगों की मदद करेगा। अब जैसी भी जिस व्यक्ति की योग्यता होती, मैंने देखा कभी ऐसे कई संतों को कि जो पहले कभी डॉक्टर थे, अपने पूर्वाश्रम में डॉक्टर थे, वो संत बन गए। संत बन के भी एक दो घंटे वो इलाज में देते थे, रोगियों, रोगी उनके पास आते थे, उन्हें इलाज करते थे। कोई एलोपैथी का भी उनको ज्ञान ज्ञान था तो एलोपैथी की दवाइयाँ देते थे, किसी को आयुर्वेद का ज्ञान है तो आयुर्वेद की दवाइयाँ देते, लेकिन उसके बदले में कोई फीस नहीं लेते।
कोई बदले में फीस भी नहीं लेते, और फीस भी नहीं लेते हैं, उल्टी दवाइयाँ भी मुफ्त में देते हैं। वो ये दवाइयाँ भी नहीं कि दवाइयाँ उनसे के पैसे ले, ना दवा के पैसे लेते हैं, ना दवा दे, देखने के डॉक्टर की फीस तो कोई लेते हैं, लेकिन सेवा करते हैं। वो कहते हैं हमारी योग्यता है तो इसका लाभ दूसरों को हो। डॉक्टर है तो अपनी दवा के माध्यम से रोगियों की सेवा करेगा। कोई ज्ञानी है, शास्त्र का ज्ञाता है, शास्त्र पढ़े है उसने, तो शास्त्रों का धर्म प्रचार करेगा कि शास्त्रों का ज्ञान, आत्मज्ञान, उपनिषदों का, गीता का ज्ञान लोगों तक पहुंचे, वो उनको पढ़ाएगा। तो जैसी जिसकी योग्यता है वो कर्म तो कर रहा है, लेकिन अपनी योग्यता अनुसार, और कर्म किस लिए, अपेक्षा कुछ नहीं, सिर्फ सेवा के भाव से कि मैं दूसरों के लिए कुछ करूं। आखिर ज्ञानी हो या अज्ञानी, हर व्यक्ति समाज से कुछ ले भी तो रहा है। हम भोजन कर रहे हैं तो सोचो, जो अनाज हमने जो है वो किसने बनाया? जो हमने भोजन किया वो अनाज किसी ने, किसान ने खेत में पैदा किया। जो हम कपड़ा पहन रहे हैं वो कहीं पे किसी ने बनाया। हम जिस कमरे में, जिन मकानों में रह रहे वो भी किसी के बनाए हुए हैं। जिनका हम जिन सड़कों पर चल रहे वो किसी की बनाई हुई हैं। जो हम यातायात के साधन उपयोग में ला रहे हैं, गाड़ियाँ, कार, बसें, ट्रेन, वो भी किसी की बनाई हुई हैं, वो भी कोई कल कारखानों में काम कर रहे हैं। तो सारे समाज का का सहयोग से समाज का में एक विकास हुआ, सुविधाएं आई। तो समाज से हम ले तो रहे हैं, लेकिन बदले में हमने दिया क्या है? समाज से हम ले तो रहे हैं, लेकिन दे क्या रहे हैं? और कहते हैं साधु के बारे में, स्वामी चिन्मय जी का चिन्मय मिशन का एक मोटो होता था, कहते हैं minimum to take and maximum to give. साधु का अर्थ है minimum to take and maximum to give. कम से कम समाज से ले और ज्यादा से ज्यादा समाज को दे, ज्यादा से ज्यादा समाज को दे। अगर जमीन में एक बीज बोते हैं तो जमीन एक ही बीज नहीं लौटाती है। जमीन में एक बीज बोते हैं तो अनेक बीज वापस लौटते हैं। ऐसे ही साधु समाज से लेगा कम, देगा ज्यादा। तो अब ऐसा व्यक्ति सेवा के काम में, सेवा के द्वारा, अब जब सेवा उसने की तो सेवा करके क्या मिला? चूंकि उसने कोई व्यक्तिगत कामना नहीं थी, कोई धन की कामना नहीं थी, मान की कामना नहीं थी, पद की कामना नहीं थी, प्रतिष्ठा की, कोई उसे अपनी ऐसा नहीं कि हमें संसार से ये पाके सुख मिलेगा, अपनी तृप्ति के लिए। ये अपने अंदर कोई अभाव है, अपने अभाव को, अपने अंदर की रिक्तता को धन से, पद से वो भरना चाहता है। उसके अंदर कोई अभाव है ही नहीं, न कोई रिक्तता नहीं, कोई अभाव नहीं, न धन की मांग है, न पद की मांग है। तो जब कोई अपनी अपेक्षा नहीं, कोई मांग नहीं, कोई चाह नहीं, कोई अहंकार नहीं, कर्म कर रहा है, और फल से मुक्त हो गए, फल की चाह छोड़ के, फल की कामना छोड़ के परोपकार के लिए। तो जो व्यक्ति फल की कामना छोड़ के कर्म कर रहा है, तो जब कामना ही नहीं है, कोई मांग ही नहीं है, कोई चाह ही नहीं है, तो संसार से उसका बंधन कैसे बनेगा? तो जब संसार से बंधन नहीं बना, कर्म किया लेकिन बंधन नहीं बना, बंधन मुक्त है, तो जो बहिर्मुखी मन था वो अंतर्मुखी हो गया। अब वो बाहर सुख नहीं खो, खोज रहा है कि धन में सुख खोज, खो, मिलेगा, पद में सुख मिलेगा, प्रतिष्ठा में सुख मिलेगा, यश कीर्ति में मेरा सुख मिला, बाहर कोई सुख है ही नहीं। जब तक बहिर्मुखी उसका मन है, सेवा कर रहा है, और सहज वो अंतर्मुखी हो जाता, सहज में अंतर, क्योंकि बाहर बांध, बांधने वाली कोई खूंटियाँ नहीं है। अब बाहर बांधने वाली कोई खूंटी नहीं कि न किसी मांग की, किसी चाह, किसी के राग की कोई द्वेष, न कुछ राग है, न कोई द्वेष है, न कोई मांग है, न कोई शिकायत है। ऐसा व्यक्ति सहज में बाहर से अंदर प्रवेश कर जाता, बहिर्मुखी मन अंतर्मुखी हो जाता, अपने स्वरूप में ठहर जाता। और जब अपने स्वरूप में जाके ठहरा अपनी चेतना में, तो वो उसी जगह पहुँचा जहाँ पे ज्ञान योगी पहुँचा पहुँचा था, जहाँ कर्म संन्यास करके ज्ञान से लोग जो संत पहुँचा था, उसी जगह कर्मयोगी भी पहुँच गया। दोनों की मिलन एक ही जगह हुई। कर्मयोगी भी वहीं पहुँचा, अंतर से जुड़ गया, बाहर से संबंध हटा अंतर में, क्योंकि बाहर खींचने वाला कुछ नहीं है, बाहर बांधने वाला कुछ नहीं है, बाहर उसने कोई खूंटी नहीं बनाई जहाँ उसको रोका जा सके, बांधा जा सके। और बांधती है कामनाएँ, बांधती है कोई वासना, बांधती है राग, बांधता है द्वेष, ना कोई राग ना द्वेष, निर्द्वंद हो, वो निर्द्वंद, कोई मांग से मुक्त है। गेय से नित्य संन्यासी यो ना द्वेष न कांक्षति, जिसकी कोई मांग नहीं, जिसकी कोई शिकायत नहीं। तो जब मांग शिकायत नहीं है, यो ना द्वेष न कांक्षति, कोई मांग नहीं, शिकायत नहीं, राग नहीं, निर्द्वंद, तो अब बाहर कहाँ बंधन, कैसे बंधेगा? अंतर्मुखी हुआ वो। जब तक समाज सेवा कर रहा था सेवा की, और जब सेवा से हटा तो अंतर्मुखी हुआ। अंतर में जो संबंध से अंतर जो जुड़ा, अपनी चेतना से जाके जुड़ा। तो एक कर्म सेवा करके जुड़ा अंदर आके अपनी कामनाओं का त्याग करके, और जो कर्म की कहीं ना कहीं जो अंदर अंदर शक्ति थी, ऊर्जा थी, उसने सेवा में लगा दी। जो से एक शक्ति थी, ऊर्जा थी, वो कामना मुक्त होके, राग द्वेष मुक्त होके, परमात्मा की सेवा समझ के कि वर्क is worship, परमात्मा की ये समष्टि परमात्मा का रूप है, ये समष्टि परमात्मा का रूप है, और हम समष्टि से बहुत कुछ ले रहे हैं तो समष्टि को हम दे के आ रहे हैं।
वृक्षों ने भी हमें हवा दी है, सूर्य ने भी हमको प्रकाश दिया, सूर्य से तो जीवन जुड़ा हुआ है, हवाएँ भी हमको जीवन दे रही हैं, ज़मीन से भी हमको भोजन मिल रहा है, और आसपास का जो समाज है, लोग हैं, व्यक्ति हैं, उनसे भी हमें बहुत कुछ मिला, लेकिन हमने बदले में क्या दिया? तो बदले में जो कुछ हमारे पास था वो हमने परमार्थ में सेवा में दिया, लेकिन अपेक्षा मुक्त होकर सेवा भाव से, पूजा के भाव से कि पूजा थी। और पूजा के बाद व्यक्ति बहिर्मुखी अंतर हु, अंतर्मुखी हुआ तो उसी जगह पहुँचा जहाँ ज्ञानी बैठा था। दोनों एक ही जगह पहुँच गए। अब भगवान कहते इसे अलग अलग कौन मान रहे हैं? प्रविदंती न पंडिता। सांख्य योगो पृथक वाला प्रवदंती न पंडिता। इन्हें कौन कह रहा है? एक पृथक पृथक है जो बालवत है। बालवत का अर्थ है कि ये तो अज्ञानी है, उसे वो खुद कहीं पहुँचा ही नहीं, वो बाहर से देख रहा है। दो रास्ते ज़रूर देख रहा है कि एक पूरब से जा रहा है, एक पश्चिम से जा रहा है, दो रास्ते देख रहा है, एक उधर से चल के आ रहा है, एक इधर से चल के। एक रास्ता से बुद्ध जा रहे हैं, महावीर जा रहे हैं, दूसरे रास्ते से कोई कबीर जा रहे हैं, कोई नानक जा रहे हैं, तीसरे रास्ते से कोई मोहम्मद जा रहे हैं, तो चौथे रास्ते से कोई क्राइस्ट जा रहे हैं। अब रास्ते अलग अलग दिख रहे हैं, लेकिन जो पहुँचते हैं वो देखते सब रास्ते यहीं आके मिल गए। एक पहाड़ी के मंदिर तक पहुँचने के लिए अनेक अनेक रास्ते हैं। देखने वाले तो दूर से तो दिखेंगे अलग अलग रास्तों से, शायद अलग अलग जगह, लेकिन पहुँचते एक ही जगह। तो जो नीचे खड़े हैं वो देख रहे हैं कि रास्ते अनक अनेक हैं, लेकिन जो ऊपर पहुँच गए हैं, मंजिल पर पहुँच गए, मुकाम पर पहुँच गए, वो देखते हैं कि सब एक जगह आके मिल गए। जो ज्ञानी हैं वो एक जगह मिले हुए देखते हैं, जो बालवत है, जो नीचे खड़े हुए, उन्हें अलग अलग रास्ते दिख रहे हैं। प्रविदंती, वो बालवत है, ना समझ है, अज्ञानी, अभी कहीं पहुँचे नहीं है और चल भी नहीं रहे, वो चल भी नहीं रहे, पहुँच भी नहीं। या वो लोग विरोध में कहेंगे जिन्होंने अपनी उन मार्गों पर अपनी अपनी दुकानें लगा रखी हैं, जिन्होंने उस रास्तों पर अपनी अपनी दुकानें लगा रखी हैं, वो स्तुति निंदा में जाएंगे, वो कहेंगे वो गलत है, ये सही है। उन्हें सही, वो खुद भी कहीं पहुँचे नहीं है और ना कहीं पहुँचने में उत्सुक है कि उन, लेकिन उन्हें अपनी दुकान चलानी है, उन्हें अपनी दुकान चलानी है, उन्हें धर्म के नाम से कुछ धंधे बनाने हैं, कुछ धन कमाना है, तो वो एक दूसरे की स्तुति में जाएंगे, निंदा में जाएंगे। वो कहेंगे वो गलत है, ये सही है, वो कहेगा ये गलत। अब कौन तो उनसे पूछे तुम कहीं पहुँचे हो, तुमने कहीं गए हो, चले हो, तुम तो दुकानें लगाए बैठे हो। तो जो दुकानें लगाए बैठे वही उपद्रव के कारण है।
वही कहेंगे ये गलत है, वो सही है। लेकिन जो पहुँच गए हैं, सभी सयाने एक मत, जो पहुँच गए हैं वो कहेंगे सब एक ही जगह पहुँचते हैं। तो जो ज्ञानी हैं वो सब एक मत हैं, लेकिन जो अज्ञानी हैं, बालवत हैं, वो इस निंदा में जाएँगे। वो कहेंगे अलग अलग फल देने वाले अलग अलग जगह पहुँचने वाले। और स्वाभाविक कभी कभी भ्रांति हो जाती है। एक तरफ़ बुद्ध और महावीर जैसे लोग के ज़मीन पर चलते हैं तो पैर फूंक फूंक कर रखते हैं कि कोई कीड़ी ना मर जाए उनके पैर के नीचे, कोई जीव जंतु ना आ जाए, मुँह पर पट्टी बांधते हैं। और दूसरी तरफ़ मोहम्मद जैसे लोग जो तलवार लिए खड़े हैं। सोचो, एक तरफ़ अगर कृष्ण है तो दूसरी तरफ़ सुखदेव जैसे ऋषि है, एक तरफ़ जनक है तो सुखदेव ऋषि है। जनक जहाँ संसार में के जिम्मेदारियों का निर्वाह कर रहे, महल में रह रहे, वहाँ सुखदेव जैसे ऋषि वस्त्र भी उतार दिए, निर्वस्त्र हो गए कि वस्त्र भी कहीं आसक्ति ना बन जाए, वस्त्रों के साथ भी कहीं मोह ना बन जाए, तादात्म्य ना बन जाए, तो वस्त्र भी हटा दिए। और वही जनक जैसे जो सुखदेव के गुरु थे महाराज जनक, वो महलों में रह रहे, राजसी पोशाक पहन रहे हैं, सोने के सिंहासन पर बैठ रहे हैं। अब सोचो, अब लगेगा कि विरोधाभास है, लेकिन विरोधाभास नहीं है। दोनों के मन की स्थिति सुखदेव, अन्यथा सुखदेव के गुरु कहीं जनक होते, त्यागी का गुरु तो कोई महात्यागी होता, लेकिन स्वयं सुखदेव ऋषि के पिता ने, सुखदेव ऋषि के पिता ने भगवान वेद व्यास ने ही सुखदेव को, सुखदेव ऋषि को महाराज जनक के पास भेजा था ज्ञान के लिए, ज्ञान के लिए। अब महाराज जनक कर्मयोगी थे और सुखदेव जैसे ऋषि कर्म संन्यासी थे। इन्होंने कर्म संन्यास का मतलब कर्म का त्याग किया और महाराज जनक ने फल का त्याग किया, कर्म का त्याग नहीं किया, कर्म का पालन किया, लेकिन कर्म से कि अपेक्षा का, मांग का, फल का त्याग किया, कामना मुक्त कर्म किया, फल की चाह से मुक्त कर्म किया। तो वो निष्काम कर्मयोगी और महाराज ऋषि सुखदेव ऋषि कर्म संन्यास, कोई संसार की जिम्मेदारियों से मुक्त रहे, दिगंबर हो गए। तो अभी इनके जीवनों को देख के बाहर से इनको देखने से लगते हैं कि शायद इनकी अलग-अलग मना स्थिति रही होगी, अलग-अलग इनकी पहुँच होती, क्योंकि रास्ते जब अलग-अलग हैं तो मंजिल भी अलग-अलग रही होगी। लेकिन नहीं, जो पंडित हैं, ज्ञानी हैं, वो देखते हैं कि सब एक ही जगह पहुँच रहे।
आप नदी के किनारे जाओ, नावें नावें बहुत होती है। नदी के किनारे जाओ, नदी पार होना है, दूसरे किनारे जाना है, नावें बहुत है, नावें बहुत है, लेकिन पहुंच, पहुंचाती एक ही किनारे पर। सभी नाव एक ही किनारे पर जाके पहुंचेंगे, दूसरे किनारे पर। तुम एक नाव में दूसरा बैठा, दूसरा तीस, किसी और नाव में बैठा अलग अलग नाव में लोग बैठे हैं, लेकिन जब पहुंचे उस पार तो वो किनारा एक ही है, वो घाट एक ही है। ऐसे ही मंजिल अनेक होते मार्ग अनेक होते हैं, मंजिल एक ही होती है। तो भगवान कहते हैं, लेकिन जो मंजिल अलग अलग समझ रहे, मार्ग को देख के जो मंजिल को भी अलग अलग समझ रहे हैं, वो भगवान कहते हैं बालवत है, पंडित है। वो वो बालवत है, ना समझ है, अज्ञानी है। लेकिन जो पंडित है, ज्ञानी है, समझदार है, वो देख रहे हैं कि सबकी पहुंच एक ही जगह है, सबका मुकाम एक ही जगह है। एक बार एक पारसी कथा आती है कि एक बार एक अंधा आदमी और एक आंख वाला दोनों रेगिस्तान के रास्ते पर कहीं तीर्थ पे जा रहे थे। रास्ता रेगिस्तान का था, दोनों जा रहे थे। संयोग की बात, एक जगह दोनों का मिलन हो जाता और जब एक दोनों दोनों का मिलन हो जाता तो दोनों एक दूसरे की मित्रता हो जाती। एक दूसरे की मित्रता जब हो जाती तो दोनों को लगा कि चलो हम दोनों की यात्रा और अच्छे ढंग से होगी, क्योंकि एक दूसरे का कम से कम सहारा भी होंगे, मन बहलाने के लिए भी संग साथ होगा कि अकेलापन नहीं महसूस होगा, तो एक की जगह हम दो हो गए, दोनों मिलकर यात्रा करेंगे। दोनों यात्रा पे चल दिए एक साथ। पहले ही रात कुछ दिन साथ रहे। एक दिन क्या हुआ कि वो दोनों एक जगह सोए हुए थे। जब दोनों सोए हुए थे रात्रि को, तो रात को सुबह हुआ, अचानक अंधे की आंख खुल जाती और अंधे की आंख खुली तो अंधा ने अपनी लकड़ी खोजने लगा, मेरी लकड़ी कहाँ है? उसको लकड़ी तो ना मिली, संयोग से उसके पास उसने देखा कि एक कोई लकड़ी पड़ी है, थोड़ी तिरछी सी है, लेकिन देख पकड़ने से उसे लगा कि बहुत साफ सुथरी है, बहुत चिकनी है। उसने वो लकड़ी उठा ली।
लकड़ी उठा ली, सुबह सूरज निकला, उसके मित्र ने जब उसे देखा, उसके हाथ में लकड़ी नहीं थी, वो तो सांप था। अब वो सर्दी की वजह से सांप ठंडा हो गया, इतना ठंडा हो गया कि मृत प्राय जैसा, मरने जैसा, मरा नहीं, लेकिन पूरी तरह से अकड़ गया। उसके मित्र ने उसे देखा कि ये तो सांप को पकड़े और सांप मूर्छा में है, बेहोश है, क्योंकि अकड़ा हुआ है सर्दी की वजह से। उसने उस अंधे मित्र से कहा, आंख वाले ने, अरे मित्र, इसे छोड़ दो, ये तो सांप है, ये तो सांप है, इसे छोड़ दो। उसने उससे कहा कि मित्र, तुम मुझे इतना ना समझ ना समझो, तुम इसे सांप कह रहे हो, ये तो बहुत सुंदर लकड़ी है और कितनी चिकनी, कितनी साफ सुथरी है, ये तो बहुत सुंदर लकड़ी है, और शायद ही तुम्हें ईर्ष्या हो रही होगी मेरी इस लकड़ी को देख के। वो छोड़ने से इनकार करता। उसने बहुत समझाया कि नहीं, ये सांप है, इसे छोड़ दो। उसने कहा, मुझे मालूम है कि मैं छोड़ दूं और तो तुम उठा लोगे, क्योंकि तुम्हें मालूम है कि मैं अंधा हूं, देख नहीं सकूंगे, तो तुम्हारे मन में लालच आ गया मुझे मूर्ख बनाने का। अब जितना उसका मित्र उसे समझा रहा है, उतना ही और मजबूती से वो पकड़ रहा कि नहीं, ये लकड़ी को हम छोड़ेंगे नहीं, तो बहुत सुंदर है, ये बहुत चिकनी है, बहुत साफ सुथरी है। अंत में गुस्सा में आके वो मित्र को ही छोड़ देता, मित्र को ही छोड़ देता कि ये मित्र मेरा हितैषी नहीं है, मेरे हाथ की लकड़ी भी छीनना चाहता है। और मित्र को छोड़ के वो अंधा आगे जाके बढ़ा। जैसे जैसे धूप बढ़ती गई, सांप में भी जीवन आया, सांप की अकड़ टूटी, सांप में जीवन आया, उस सांप ने उसको डस लिया। वो सांप में जीवन आया, सांप ने उसे डस लिया। कभी कभी आंख वालों की पीड़ा हो जाती है कि जब अंधों को देखते हैं कि इनके हाथ में ये सांप पकड़े, तो आंख वालों की पीड़ा हो जाती कि इनके हाथ से ये सांप कैसे छुड़ाया जाए। क्योंकि जिन्हें आंख है, जिन्हें दृष्टि है, वो देख रहे हैं कि जहां वो सुख खोज रहे हैं, धन में, पद में, प्रतिष्ठा में, वहां कोई सुख है नहीं, वहां कोई शांति है नहीं, वहां कोई संतोष है नहीं, वहां कोई आत्मतृप्ति है नहीं। बल उल्टे बात दूसरी है कि जहां सुख खोजा वहां दुख आने वाले हैं, जहां संतोष खोजा अशांति आने वाली है, जहां स्वास्थ्य खोजा वहां रोग आने वाले हैं, विपरीत आने वाला है। जो हम खोज रहे हैं उसके विपरीत आने वाला है। लेकिन जो मूढ़ है, ना समझ है, अज्ञानी है, बालवत है, कभी बच्चे के हाथ से कुछ पुराना कपड़ा भी उतारो तो वो रोएगा, उसे मालूम नहीं कि पुराने की जगह मुझे माँ नया कपड़ा देने जा रही है। तो एक बच्चा है, बालवत है, ना समझ है, वो रोएगा कि उसके हाथ से कुछ छीना जा रहा है।
ऐसे ही भगवान कहते हैं जो बालवत है, ना समझ है, अज्ञानी है, उन्हें लगेगा कि ये दो रास्ते दोनों अलग अलग मंजिल पर जाने वाले हैं। लेकिन जो ज्ञानी हैं वो समझ रहे हैं कि रास्ते दो है, लेकिन लक्ष्य एक ही है, मंजिल एक ही है, मुकाम एक ही है। नावें बहुत हैं, लेकिन दोनों सभी नावें एक ही किनारे पर पहुंचती हैं, किनारा एक ही है। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, यत् यस्सांख्ये प्राप्यते स्थानम तद्योगैरपि गम्यते एकम सांख्यम च योगम च या पश्यति स पश्यति। भगवान कहते हैं, ज्ञानियों द्वारा जो परम धाम प्राप्त किया जाता है, कर्मयोगियों द्वारा भी वही प्राप्त किया जाता है। इसलिए जो पुरुष ज्ञान योग और कर्म योग को फल रूप में एक ही देखता है, वही यथार्थ में देखता है, या पश्यत स पश्यति। जो ज्ञान योगियों और कर्म योगियों का जो एक ही जगह पहुंचता है, वो देख, जो जानता है कि दोनों एक ही जगह पहुंच रहे, दोनों के किनारे एक ही हैं, दोनों का मुकाम एक ही है, दोनों का लक्ष्य एक ही है, पहुंचे एक ही जगह, गंतव्य एक ही है। उनका मार्ग जरूर दो थे, लेकिन पहुंचे एक ही जगह। वो मंदिर, जिस मंदिर जो परमात्मा के मंदिर में पहुंचे, वो परमात्मा का मंदिर पर सबकी मिलन एक ही जगह हुई, लेकिन रास्ते अलग अलग दिख रहे थे, रास्ते अलग अलग दिख रहे थे। रामकृष्ण परमहंस ने एक कहानी लिखी कि एक जगह एक गुरु ने अपने तीन शिष्य थे, तीनों शिष्यों को बुला के थोड़े से पैसे दिए कि तुम दोनों मिल बांट के कुछ खा लेना, ले लेना। बाजार जा रहे थे, मेले में कहीं जा रहे थे बाजार में, तो गुरु ने उन्हें पैसे दिए कि तुम दोनों मिलके इन पैसों से कुछ खरीद लेना और खा लेना। जब वो मेले में आए तो मेलों में तीनों की तीन तरह की इच्छा थी। पेड़ पैसे उतने नहीं थे, पैसे उतने नहीं थे कि तीन वस्तुएं आए, एक ही वस्तु आ सकती थी जो तीन आपस में बांट लेते। लेकिन तीनों का झगड़ा हो रहा, वो कहें कि नहीं जो हम चाह रहे वो लेंगे, वो कह रहे हम चाह रहे वो लेंगे, वो कह रहा हम चाह रहे वो लेंगे। तीन आ नहीं सकती उतने पैसों में। जो तीनों के आपस में झगड़ा होने लगा तो वहां से एक साधु निकला, उन्होंने पूछा क्या बात है, किस लिए रो रहे हो? तो तीनों ने अपनी अपनी बात रखी। तीनों ने कहा कि मैं, एक ने कहा मैं तरबूज खरीदना चाहता हूँ, दूसरे ने पूछा, तुम क्या खरीदना चाहते हो? उसने कहा, मैं वाटरमेलन खरीदना चाहता हूँ। तीसरे से पूछा, तुम क्या खरीदना चाहते हो? उसने कहा, मैं हिंदवाना खरीदना चाहता हूँ। कहीं कहीं ऐसे हिंदवाना न कहे, कहीं कहीं कलिंदो भी कहते कलिंदो भी। अब तीनों ने अपनी तीन बातें कहीं, तीनों के शब्द तीन थे, लेकिन वो साधु तीनों की भाषा समझता था। वो साधु तीनों की भाषा समझता था और एक हिंदवाना ला के दिया, एक तरबूज ला के दिया और तीन पीस कर दिए, तीन टुकड़े करके तीनों के हाथ में एक को जिसने तरबूज मांगा था उसे तरबूज कह के दे दिया, जिसने वाटरमेलन माना मांगा था उसे वाटरमेलन कह के दे दिया, और जिसने हिंदवाना कलिंदो कहा था उसे कलिंदो करके दे दिया। शब्द तीन थे लेकिन वस्तु एक ही थी। इसलिए जब भगवान कहते हैं यथार्थ में वही ज्ञानी है जो समझ रहे हैं कि तीन, जो दोनों मंजिल एक ही है, मुकाम एक ही है, पहुंच एक ही जगह रहे, जहां कर्मयोगी पहुंच रहा है वहीं ज्ञान योगी पहुंच रहा है। मंजिल दो दिख रहे हैं, मार्ग दो दिख रहे हैं कि मंजिल एक है, मार्ग दो दिख रहे हैं, मंजिल एक है। अगर मोहम्मद कहाँ कहीं तलवार लेके चले तो भी वहीं पहुंचे, और ना बुद्ध कहीं जो है करुणा लेके चले तो भी वहीं पहुंचे। कृष्ण भी अर्जुन को जब कहा, अर्जुन तुम भी वहीं पहुंचोगे जहां जनक जैसे ऋषि पहुंचे, जहां सुखदेव जैसे ऋषि पहुंचे, जहां व्यास जैसे संत पहुंचे, तुम भी वहीं पहुंचोगे। तो मार्ग अलग अलग, भगवान कहते जो जान रहा है, ज्ञानी है, वो समझ रहा है कि, कि मंजिल एक है, मार्ग दो है, नावें अनेक हैं लेकिन किनारा एक ही है। तो भगवान कहते वही यथार्थ में देखता है। या पश्यत स पश्यति, जो ऐसा जानता है वही स जानता है, उसी ने सही, उसकी दृष्टि ही सही दृष्टि है। अन्यथा हम सबकी दृष्टि क्या होती है? राग द्वेष से ग्रसित होती है, राग द्वेष से ग्रसित। बहुत बार होता क्या है, जो हम देखना चाहते वो देख लेते हैं, जो हम देखना चाहते वो देख होता नहीं है, लेकिन जो देखना चाहते वो देख लेते हैं। एक प्रसंग आता कि एक नाथ जी ने रामायण लिखी। जब एक नाथ जी ने रामायण लिखी तो एकनाथ जी रामायण रोज लिखते हैं और रोज उसे सुनाते हैं। रोज रामायण लिखते हैं और रोज श्रोताओं को रामायण सुनाते हैं। और ऐसी मान्यता है कि कहीं राम कथा हो तो वहाँ भगवान हनुमान ज़रूर आते हैं, हनुमान जी महाराज ज़रूर आते हैं राम कथा सुनने के लिए। अगर एक भी श्रोता हो तो कोई उन श्रोता में हनुमान ज़रूर होंगे। हनुमान जी आते तो राम कथा एकनाथ जी दिन में लिखते हैं, रात को सुनाते हैं, हनुमान जी आके राम कथा सुनते हैं। और हनुमान जी को बड़ा आश्चर्य हो रहा कि कथा का संबंध है त्रेता युग से, भगवान राम त्रेता युग में हुए और ये एकनाथ कथा लिख रहा है कलयुग में, हज़ारों साल का तो अंतर है, लेकिन हर घटना ऐसे अक्षरशः सच सच लिख रहा है, सत्य लिख रहा है, जैसे कोई आँखों देखी घटना हो, आँख से व्यक्ति देख रहा हो, तत्काल और लिख रहा हो। हनुमान जी को बहुत अच्छा लगा एकनाथ जी की रामायण रोज सुनते। संयोग से रामायण की कथा चलते चलते आ जाती है उस जगह कि जब हनुमान जी अशोक वाटिका में लंका में गए थे और अशोक वाटिका में जब पहुँचे हनुमान जी तो अशोक वाटिका के फूल सफ़ेद रंग के थे, श्वेत वर्ण थे। जब हनुमान जी ने सुना कि ये संत लिख रहे हैं कि अशोक वाटिका के फूल सफ़ेद रंग के थे तो हनुमान जी को लगा यहाँ भूल हो रही है, यहाँ भूल हो रही है, ये गलत लिख रहा, क्योंकि अब मैं हनुमान हूँ और मैंने इन आँखों से देखा है कि जब मैं अशोक वाटिका में गए थे जानकी जी की खोज में तो उस समय अशोक वाटिका के फूल लाल रंग के थे, रक्त वर्ण थे। हनुमान जी ने चूँकि भेष बना के बदल कर आए थे तो हनुमान जी ने भीड़ के बीच से ये आवाज़ लगाई कि अशोक वाटिका के फूल सफ़ेद नहीं थे, लाल रंग के थे। सफ़ेद नहीं थे, लाल रंग के थे। एकनाथ जी ने बात सुनी, वो कहा चुप बैठो, जो मैंने लिखा सुनो। हनुमान जी ने दूसरी बार भी दोहराया कि अशोक वाटिका के फूल रक्त वर्ण थे, लाल रंग के थे। संत ने कहा चुपचाप बैठो, कथा सुनो। अंत में हनुमान जी को लगा राम कथा झूठी हो रही हो रही है, राम कथा में गलती हो रही है, भूल हो रही है। हनुमान जी प्रकट होकर अपनी बात कही कि देखो मैं हनुमान हूँ और घटना मुझसे संबंधित है, और मैंने इन आँखों से देखा था कि जब मैं अशोक वाटिका में गया था तो अशोक वाटिका के फूल रक्तवर्ण थे, सफेद नहीं थे, श्वेत नहीं थे, रक्तवर्ण थे।
एक नाथ जी ने फिर भी कहा, हनुमान जी आपको बहुत बहुत प्रणाम, नमस्कार, प्रणाम, लेकिन फिर भी मैंने जो लिखा है वो ठीक लिखा, आप बैठिए, जो मैंने लिखा वो ठीक लिखा। हनुमान जी को बुरा लगा कि ऐसा ये जिद्दी हठधर्मी साधु कि मेरी बात ही नहीं सुन रहा है और रामकथा गलत लिख रहा है, झूठ लिख रहा है। हनुमान जी ने ये बात भगवान राम को जाके कही। जब ये बात भगवान राम को कही तो भगवान राम के पास जानकी जी बैठी हुई थी। जानकी जी ने कहा, हनुमान जी ने ये बात कही कि कलयुग का संत राम कथा लिख रहा, सब घटना तो ठीक लिखी, लेकिन एक घटना में थोड़ी भूल हो गई। और वो भूल ये हो रही कि वो साधु लिख रहा है कि अशोक वाटिका के फूल श्वेत वर्ण थे, जबकि मैंने इन आंखों से देखा था रक्त वर्ण थे। तो वहां तो जानकी जी भी बैठी थी। जानकी जी ने कहा, हनुमान जी तुम तो थोड़ी देर के लिए गए थे, तुम थोड़ी देर के लिए वहां गए थे और मैं तो लंबे समय उस अशोक वाटिका में रही। मैंने इन आंखों से देखा था कि अशोक वाटिका के फूल ना रक्त वर्ण थे, ना श्वेत वर्ण थे, ना लाल रंग के थे, ना सफेद रंग के थे। अशोक वाटिका के फूल तो श्याम वर्ण थे, नीले फूल थे, श्याम वर्ण थे। अब हनुमान जी जानकी को क्या कहें, जानकी को कैसे कहें कि नहीं? अंत में भगवान राम से पूछा, आप बताइए क्या स्थिति है। अब तीन लोग तीन तरह की बातें कर रहे। भगवान राम ने कहा, हनुमान जी उस साधु ने जो लिखा है वो ठीक लिखा है। उस साधु ने जो लिखा है कि अशोक वाटिका के फूल श्वेत वर्ण के थे, अशोक वाटिका के फूल श्वेत वर्ण ही थे। लेकिन हनुमान जी तुम्हें रक्त वर्ण क्यों दिखे? क्योंकि जब तुम लंका में प्रवेश किए थे और लंका में जाके तुमने जब लंका का अनाचार, दुराचार और सीता के ऊपर भी रावण का क्रोध देखा तो तुम्हारे अंदर क्रोध जगा। जब क्रोध जगा तुम्हारी आंखों पर खून उतर आया, लालामी आ गई और तुमने उन खून उतरी लाल, लाल आंखों से देखा, इसलिए तुम्हें फूल भी रक्त वर्ण दिखे। कहते ना जैसे पीलिया के रोगी को सब कुछ पीला पीला दिखता, तुमने क्रोध के आवेश में आंखें लाल हुई तो तुम्हें बाहर की वस्तुएं भी लाल दिखी। जानकी ने श्याम वर्ण क्यों देखा कि जानकी को जब सीता का हरण किया रावण ने, तो जानकी की आंखों में भगवान राम का स्वरूप समाया हुआ था। जानकी की आंखों में भगवान राम का स्वरूप समाया हुआ था, तो श्याम हर चीज उन्हें राम के स्वरूप की ही, राम के रंग की ही दिख रही थी, श्याम वर्ण दिख रही थी।
जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। हम बहुत बार संसार में जो देखना चाहते वो देख लेते। तो हमारी दृष्टि ऐसी होती है, सापेक्ष दृष्टि होती है, निरपेक्ष नहीं, सापेक्ष। जो हम देखना चाहते वो देख लेते हैं। अच्छे को अच्छा दिख जाता, बुरे को बुरा दिख जाता। ज्ञानी को ज्ञानी दिख जाता, अज्ञानी को अज्ञानी दिख जाता। तो भगवान कहते हैं, यह पश्यति सब पश्यति। वो ही सच में देख, सही देखता है कि जो देखता है कि दोनों मार्ग दो भिन्न हैं, लेकिन मंजिल दोनों की एक है। नावें अलग अलग हैं, लेकिन किनारे दोनों के एक ही है। किनारे इन सब के एक ही है। जो जीवन के दोनों तरह के कर्मों में जो देख रहा है कि जो जहाँ कर्म संन्यास से व्यक्ति पहुँचा, वहीं कर्म योग से भी पहुँचा। कर्म संन्यास और कर्म योग परम, दोनों परमात्मा से मिलाने वाले। मुकाम एक ही है, लक्ष्य एक ही है, मंजिल एक ही है, किनारा एक ही है, पर वो है परमात्मा की प्राप्ति, आत्म साक्षात्कार, आत्मज्ञान। तो जहाँ दोनों का वो कहते हैं, यह पश्यत स पश्यत, जिसने ऐसा जाना है यथार्थ में वही उसने ही सही जाना है। जिसने ऐसा जाना है उसी ने सही जाना है। या पश्यत स पश्यति, भगवान कहते हैं जिसने ऐसा जाना है उसी ने सही अर्थ में जाना है। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं, संन्यासस्तु महाबाहु दुखम आ संन्यासस्ते महाबाहु दुखम आप्तुम अयोगतः योग युक्तो मुनिर्ब्रह्म न चिरेणाधिगच्छति। भगवान कहते परंतु हे अर्जुन, कर्म योग के बिना संन्यास अर्थात मन, इंद्रिय और शरीर द्वारा होने वाले संपूर्ण कर्मों में कर्तापन का त्याग, कर्मयोग के बिना शरीर से कर्तापन का त्याग प्राप्त नहीं होता है। कर्तापन का त्याग प्राप्त नहीं होना कठिन है, प्राप्त होना कठिन है। और भगवत स्वरूप को मनन करने वाला कर्मयोगी परम ब्रह्म परमात्मा को शीघ्र ही प्राप्त हो जाता है। परम ब्रह्म परमात्मा को शीघ्र प्राप्त कौन कर ले, कर लेता है? भगवान कहते हैं जो कर्मयोगी है, निष्काम कर्मयोगी परमात्मा को प्राप्त कर लेता है, लेकिन जो कर्म संन्यास है, क्योंकि शरीर, मन, इंद्रियों द्वारा होने वाले संपूर्ण कर्मों को कर्तापन का त्याग, कर्तापन का त्याग होना कठिन है। कर्तापन का त्याग होना भगवान कहते हैं कठिन है। तो कर्तापन का त्याग होना तो कठिन है, इसलिए भगवान कहते हैं कि अब शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादाद, अब शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ जो तादात्म्य है, स्वाभाविक उस तादात्म्य के साथ कर्तृत्व का भान भी होगा, ज्ञान भी होगा कि मैं करता हूं, मैंने ये किया। तो जो कर्तापन का त्याग है वो बहुत कठिन है, क्योंकि बिना कर्म किए रह नहीं सकते। कर्म तो होंगे, अब जब कर्म होंगे, शरीर से कर्म हो, मन से कर्म हो, विचार से कर्म हो, इंद्रियाओं से कर्म हो, कर्म होंगे तो उनके साथ तादात्म्य भी बनेगा। और जब कर्म है, हो रहे हैं, बिना कर्म के नहीं कश्चित क्षणमपि दासु तिष्ठन्ता कर्म कृत। भगवान कहते हैं क्षण मात्र भी कोई बिना कर्म किए रह नहीं सकता। जब बिना कर्म किए हम रह ही नहीं सकते, बिना कर्म किए रह ही नहीं सकते, तो कर्म होंगे तो कर्म के साथ तादात्म्य होगा, और कर्म के साथ तादात्म्य होगा तो फिर वो कर्म त्याग तो नहीं हुआ, तो कर्म का त्याग तो नहीं हुआ, फल का त्याग तो नहीं हुआ, कर्म। तो इसलिए भगवान कहते हैं अच्छा यह है कि भगवत कर्म करते हुए कर्म का त्याग ना करो, कर्म करते हुए फल का त्याग करो, कर्म करते हुए फल का त्याग करो। और जो कर्म करते हुए फल का त्याग है भगवत, उनको भगवान की प्राप्ति परम ब्रह्म परमात्मा शीघ्र प्राप्त हो जाते। अब देखो, कर्म का त्याग तो सरल है। किसी आदमी को, एक आदमी जेल में रख चला जाता, सोचो एक आदमी जेल में चला गया और जेल में उसे साल भर, दो साल की सजा हुई, पाँच साल की सजा हुई, तो अब को कर्म संन्यास तो हो गया उसका, क्योंकि कर्म तो छूट गया, कर्म संन्यास हो गया। चोरी में पकड़ा गया था, चोर था, चोरी में पकड़ा गया, जेल पहुंच गया, तो चोरी तो छूट गई, चोरी उसकी छूट गई कि हम पांच साल जब तक जेल में है तो चोरी तो नहीं कर पाएगा, कर्म संन्यास हो गया उसका। अब सोचो, लेकिन जो पांच साल बाद जब वो वापस आएगा तो और ज्यादा ट्रेंड चोर बनकर आया, और ज्यादा ट्रेंड चोर बन के आ गया, क्योंकि वहां पे बहुत सारे गुरु थे जो उसे बताएंगे कि कैसे भूल हो गई तुम्हारे पकड़ने में, क्या कमी रह गई, और ज्यादा अच्छा प्रशिक्षण लेकर निकलेगा बाहर, ट्रेंड होकर निकलेगा। इसलिए कभी-कभी देखो जो एक बार जेल में चले जाते हैं वो अपराध से मुक्त नहीं होते और ट्रेंड अपराधी बन जाते, प्रशिक्षित अपराधी बन जाते, मुक्त नहीं होते, क्योंकि वहां बहुत से ऐसे गुरु, दादा गुरु बैठे हुए हैं प्रशिक्षण देने के लिए उनको।
और बताते हैं कि तुम अगर पकड़े गए तो कारण क्या था। तो ऐसा व्यक्ति का कर्म त्याग तो हुआ, लेकिन कर्म त्याग होने से क्या कामना का त्याग भी हुआ? उस चोर का चोरी तो छूटी, जब तक जेल में है चोरी तो छूटी, लेकिन चोरी के लिए प्लानिंग करता रहा, चिंतन चलता रहा, कामनाएँ बनाता रहा, और जब बाहर आता है तो और जरा होशियारी से कि पकड़ा ना जा सके, पकड़ा ना जा सके, चोरी भी करे और पकड़ा ना जा सके। तो भगवान कहते कर्म त्याग ऐसे ही मुश्किल है कि कर्म त्याग कर भी दो, शरीर से कर्म का त्याग कर भी दो, लेकिन मन मन से तो त्याग नहीं हुआ। जेल में बैठ के भी आदमी तो उसकी प्लानिंग करेगा, योजना बनाएगा, प्रशिक्षण लेगा कि और कितना अच्छे कुशल ढंग से हम और चोरी करें जो पकड़े ना जा सके। तो इसलिए भगवान कहते हैं कर्म संन्यास शरीर मन इंद्रियों द्वारा हो रहे कर्म का त्याग, फल की कर्म का त्याग, ये जरा कठिन है क्योंकि इनसे कर्तापन का त्याग हो जाए, क्योंकि कर्तापन कर्म से नहीं, कर्तापन मन से है। अंदर मन है, अहंकार है, मांग है, चाह है, मांग है, अहंकार है, कामना है, तो कर्तापन रहेगा। शरीर से काम छोड़ भी दो तो अंदर तो कर्ता बैठा हुआ है, कर्ता कर्म नहीं, शरीर नहीं है, कर्ता तो अंदर बैठा हुआ है, जो हमारा अहंकार है वो करता है। और उसी अहंकार ने मांग रखी है, कामना रखी है, चाह रखी है, वासना जगाई है, जिसके लिए कर्म किया जा रहा। तो शरीर से कर्म छूट भी जाए, लेकिन मन से तो कर्म नहीं छूटा, असल तो कर्ता अंदर बैठा हुआ है, वो योजना बनाएगा। इसलिए भगवान कहते हैं कि अच्छा ये कि जो योग कर्म योगी है, वो कर्म करता हुआ भी अपना कर्म को भगवान का समर्पित करके, कर्म तो कर रहा, लेकिन कर्म को परमात्मा की पूजा समझ के, फल को परमात्मा की पूजा समझ के कर्म कर रहा। तो फल को है कि ये परमात्मा की पूजा समझ के कर्म कर रहा, कर्म कर भी रहा, लेकिन पूजा समझ के, कोई मांग नहीं, कोई कामना नहीं, कोई वासना नहीं, कोई अपेक्षा नहीं। जब कर्म को पूजा बना लें तो जो फल आएगा वो परमात्मा का प्रसाद है, वो बंधन नहीं होगा, वो अमृत होगा, वो विष नहीं होगा, वो स्वस्थ करने वाला होगा, वो रोग करने देने वाला नहीं होगा। अन्यथा जब तक फल के काम, कर्म के साथ कामना है, फल के साथ कामना है, फल सकाम, कर्म सकाम है, तो रोग लाएगा, बंधन लाएगा, अशांति लाएगा, दुख लाएगा।
एक कोई साधु कहते हैं कोई तीस साल हिमालय में रहा। जब तीस साल हिमालय में रहा तो उसकी खूब तो ध्यान में रहा तरह तरह की योग साधना में रहा, एकांतवास रहा। अब उसको लगा कि अब तो मेरे अंदर कोई अहंकार नहीं है। कोई अहंकार नहीं है, कोई कामना नहीं है, कोई मांग नहीं है, कोई चाह नहीं है, सबसे मुक्त। जितनी भी बुराइयाँ थी, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, सबसे मुक्त, सबसे मुक्त हो गया। सारी बुराइयाँ छूट गई, सारे बंधन टूट गए, मुक्त हो गया। और कहते हैं तीस साल बाद जब वो वापस आया तो लोगों में बड़ी उसकी ख्याति, बड़ी चर्चा, बड़ा मान सम्मान। गाँव के लोग कहते किसी कुंभ मेला में जा रहे थे, इस साधु को भी आग्रह किया कि आप भी कुंभ मेला में चलो। जब इसको भी आग्रह किया आप भी चलो, तो इसके मन में आया कि अब तो मुझे भीड़ से डरने की कोई कारण नहीं है, अब तो भीड़ से डरने का कोई कारण नहीं। मैं तो तीन साल हिमालय, तीस साल हिमालय में रहा, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार सबसे मुक्त हो गया, अब तो कोई डर की बात नहीं। और मान सम्मान भी उसका खूब बढ़ा, कीर्ति खूब बढ़ी, लोग जो आते उसके पैरों सिर रखते थे पैरों पर। कहते हैं जब कुंभ मेला में गया तो वहां तो वो अपरिचित था, कोई उसे जानता भी नहीं था, भीड़ भाड़ ज्यादा थी, और उस भीड़ भाड़ में किसी ने उसके पैर पर अपना जूता पहना हुआ पैर रख दिया। उस साधु के पैर पर कोई आदमी ने जूता पहना हुआ अपना पैर रख दिया भीड़ भाड़ में, उसका पैर में। तो साधु को इतना गुस्सा आया, क्रोध आया कि क्रोध में उसने उसके गर्दन पकड़ ली, क्रोध में आके उसकी गर्दन पकड़ ली। और जब उसकी गर्दन पकड़ ली तो आसपास के लोग भी अवाक हो गए, साधु के इतना क्रोध, इतना क्रोध साधु में। लेकिन साधु ने एक क्षण ही जिसकी गर्दन पकड़ी थी उसके पैर भी पकड़ लिए। जिसकी गर्दन पकड़ी थी साधु ने उसके पैर भी पकड़े, पकड़ लिए और कहा, माफ करना, तुम तो मेरे गुरु हो। जो मैं तीस साल रह के भी हिमालय में नहीं समझ पाया था, वो तुमने मुझे वो दिखा दिया, वो दिखा दिया। मैं तो मान बैठा था कि मैं अहंकार से मुक्त हो गया, काम से मुक्त हो गया, क्रोध से मुक्त हो गया, लोभ से मुक्त हो गया, लेकिन तुमने मेरे पैर पर पैर रख के जो हमारे अंदर था वो बाहर प्रकट हो गया। क्रोध से मुक्त नहीं हुए, क्रोध दब गया था लेकिन मुक्त नहीं हुए थे। क्रोध दब गया था, मुक्त नहीं थे।
किसी कुएँ कुएँ में आप देखें, आप कह सकते हैं कुएँ में पानी नहीं है। कब तक कि बाल्टी डालो और फिर देखें बाहर आता कि नहीं। बाल्टी डालो और पानी अंदर, अगर खाली कुआँ है, सूखा कुआँ है तो बाल्टी खाली लौट आएगी, अगर पानी है तो भर के लौट आएगी। कभी कभी बाहर से हमें भ्रांति हो जाती कि हमारे अंदर क्रोध नहीं है, लोभ नहीं है, मोह नहीं है, अहंकार, लेकिन अंदर बहुत सब कुछ बैठा होता, सब कुछ अंदर बैठा होता। तो भगवान कहते कर्म त्याग नहीं। बहुत बार अंदर होता है लेकिन बाहर बाहर से हम छिपा लेते हैं उसे, और छिपाने से कोई हम रोग मुक्त नहीं होते। अगर शरीर में कोई घाव है और कपड़े से ढक लो तो इसका अर्थ ये नहीं कि घाव से ठीक हो गया, रोग ठीक हो गया। घाव तो घाव रहेगा, घाव है तो पीड़ा देगा, छिपाने से कोई अर्थ नहीं होता। तो भगवान कहते हैं जो व्यक्ति कर्म संन्यास के रास्ते पे जाता, कर्म का त्याग करता है, कर्म का त्याग इतना सरल नहीं है। काम अकर्मण हो सकता, आलसी हो सकता है, लेकिन वो कर्म संन्यास नहीं होगा। शरीर से कर्म का त्याग कर दिया, मन में कर्म के वासनाएँ उठेंगी, मन में क, क, स्वप्न जगेंगे, मन में खूब लहरें आएंगी, वासनाओं की लहरें आएंगी, संकल्पों के पक्षी उड़ेंगे। तो बाहर से कुछ नहीं होता कि अंदर से हमारे अंदर की स्थिति क्या है। जेल में रहता हुआ भी कोई आदमी कर्म से मुक्त हो गया, चोरी से मुक्त हो गए, लेकिन चोरी की योजना तो वहां भी बना रहा। तो क्या वो उसे सन्यासी कहेंगे? वो सन्यासी हो गया कि कर्म छूट गया उसका? तो भगवान कहते, भगवान का जोर कर्म का त्याग ना करो, अंदर की वासना का त्याग करो। तो वो अंदर की वासना कैसे? कर्म करो लेकिन फल की आकांक्षा के बिना। कर्म करो, फल की मांग नहीं, फल की कोई चाह नहीं, फल की कोई अपेक्षा नहीं। सेवा के भाव से कर्म है परमात्मा की सेवा, वर्क is worship, कर्म है सेवा, कर्म है पूजा। और समष्टि परमात्मा का रूप है। हर इस वृक्ष में भी वही है, पशुओं में वही है, पक्षियों में भी वही है। सारी सृष्टि जो हमारी आंखों से हमें दृष्टिगत हो रही है, सारी सृष्टि परमात्मा का ही विस्तार है। हर नाम रूप में वो ही समाया हुआ है। तेरे नाम अनेक, तू एक ही है, सब में वही समाया। हर लहर में सागर है। हर प्राणी परमात्मा के चलते फिरते मंदिर, हर प्राणी में परमात्मा है। तो सबके प्रति करुणा का भाव, मैत्री का भाव भगवान कहते हैं। तो ऐसा व्यक्ति सेवा का करेगा लेकिन अपेक्षा मुक्त होके, मांग मुक्त होके, कामना मुक्त होके, तो कर्म उसके लिए पूजा हो गई। कर्मयोगी के लिए कर्म पूजा हो जाती। कर्म का त्याग नहीं करता लेकिन अपेक्षा का त्याग करता है, कामना का त्याग करता है।
और फिर भगवान कहते ऐसा व्यक्ति जो फल भी है वो परमात्मा का प्रसाद है, अधिक की मांग नहीं, कम की शिकायत नहीं। तो भगवान कहते यथार्थ में ऐसा वो परमात्मा को शीघ्र प्राप्त कर लेता, कर्म कर्म करता हुआ कर्तृत्व की फल का त्याग करके वो जल्दी प्राप्त करता है, बशर्ते जिसने मात्र काम, एक ने फल का त्याग किया, एक ने कर्म का त्याग किया। कर्म का त्याग करके भी फल की मांग अंदर रह सकती है। दूसरे व्यक्ति ने कर्म तो किया है लेकिन फल की मांग नहीं की है। जिसने कर्म किया लेकिन फल की कोई मांग नहीं, फल की कोई चाह नहीं, भगवान कहते हैं वो उसके लिए वो जल्दी पहुंचेगा, उसके भटकने की कम उम्मीद है, गिरने के कम उम्मीद है। इसलिए भगवान कहते हैं अर्जुन तुम्हारे लिए यही श्रेयकर है कि कर्म योग का रास्ता लो, कर्म संन्यास नहीं। क्योंकि अर्जुन तो पलायन कर, अर्जुन तो खोज रहा था कि कैसे अपने हैं, और भगवान जान रहे कि आज, आज तक इसने लोगों को युद्ध में गाजर मूली की तरह लोगों को काटा, गाजर मूली की तरह काटा, खून बहाया, हत्याएं की, लेकिन आज कर्म संन्यास की बात क्यों कर रहा है? क्योंकि अपने, क्योंकि अपने, जब तक ये अपनों का ये मोह है, आसक्ति है, ये, ये भगा रहा है इसको, ये पलायन कर्म संन्यास की बात करा रहा। तो युद्ध से, युद्ध से या हिंसा से इसे डर नहीं है, इसे डर है, आसक्ति है, मोह है अपनों से कि मेरे मरेंगे, अपने मरेंगे, अपने पितामह होगा, अपने गुरु होंगे, अपने मामा होंगे, अपने भाई बंधु होंगे, अपने होंगे। अपनों का आसक्ति है, अपनों का मोह है। तो भगवान कहते हैं, इसलिए अर्जुन को कहते हैं, अर्जुन तुम भाग भी जाएगा और हिमालय में भी चला जाएगा तो, तो तब भी तुम कर्म से मुक्त नहीं हो पाएगा, वहां भी उपद्रव करेगा कुछ ना कुछ। कर्म का पलायन से करने से, कर्म के बंधन से, कामना से मुक्त नहीं हो पाता। तो आज मैं यहीं विराम करते हैं। मेरा सभी को प्रणाम। हरि ओम।